लर्नर, हम यहाँ पर quotation लेटर का डिटेल अध्ययन करेंगे नेक्स्ट पेज पर।
खरीदार से इंक्वायरी लेटर प्राप्त करने के बाद, विक्रेता एक पत्र लिखकर प्रासंगिक जानकारी प्रदान करता है जिसे quotation लेटर कहा जाता है। ये पत्र price list, mode of payment, discount की अनुमति आदि जैसी मांगी गई सूचनाओं को ध्यान में रखते हुए लिखे गए हैं। व्यवसायी को पूछताछ का सावधानीपूर्वक और तुरंत उत्तर देना चाहिए। After receiving the letter of inquiry from a buyer, the seller supply the relevant information by writing a letter that is called quotation letter. These letters are written keeping in view the information asked for like price list, mode of payment, discount to be allowed etc. Businessman should reply to the inquiries carefully and promptly.
जैसे कि देख रहे हैं quotation लेटर, यह एक इंक्वायरी लेटर के रेफरेंस में दिया गया एक जवाब होता है जिसमें हम समझने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार का इंफॉर्मेशन quotation लेटर के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं लर्नर, यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं कि क्वेश्चन में क्या पूछा है। Madhav Sharma requires new furniture for staff room in his college Bharat senior secondary school Meerut. Write a letter of quotation to mister Sandeep furniture Pratap road Gaur on behalf Madhav Sharma. Learners इसमें देखने का प्रयास करते हैं कि इसमें दो लोग हैं, एक माधव शर्मा है, एक संदीप फर्नीचर है। ये दोनों लोग, ये हमारा बायर है, ये हमारा सेलर है। जो बायर हो वो सेलर से डिमांड कर रहा है quotation लेटर का कि इसमें हमको इस इस चीज़ की ज़रूरत है। तो न्यू स्कूल के लिए जो माधव शर्मा है, किस किस प्रकार का रिक्वायरमेंट है वह संदीप फर्नीचर से डिमांड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम अगले में आते हैं। देखिए एक प्रकार का हमारा क्या है, ये हेडिंग है। हेडिंग के तहत हम एक एड्रेस देते हैं, जो हमारा बायर होता है उसका हम एक डिटेल दे रहे हैं। तो जो डिटेल हम दे रहे हैं यहाँ पर वो हमारा भारत सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, जेल रोड मेरठ यूपी, और यहाँ पे जो अपना कुछ इन्फॉर्मेशन जो नेसेसरी हो वो यहाँ पे दिया गया है। अगले पॉइंट पे हम देखते हैं कि यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर है, अकॉर्डिंग टू लेटर हम लिख लेते हैं। पुनः यहाँ पे देख रहे हैं लर्नर्स, यहाँ पे हमारा एक डेट है, उस डेट के आगे पुनः देखते हैं कि इसमें और क्या जो एक डिटेल दिया है यहाँ पर। और इनसाइड एड्रेस, इनसाइड एड्रेस में जो हमारा सेलर होता है उसका हम जवाब देखते हैं कि सेलर किस प्रकार का यहाँ पे जवाब देने का प्रयास कर रहा है। तो जो लिखा है यहाँ पे manager Sandeep furniture Pratap road Gaur UP. इसमें सब्जेक्ट मैटर हम देख रहे हैं जो यहाँ पे लिखा है सब्जेक्ट सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है किसी लेटर का, जिससे पता चल जा रहा है request for quotation for furniture, अर्थात कुछ आवश्यक ऐसी चीज़ें हैं जो माधव शर्मा का रिक्वायरमेंट है, उसमें फर्नीचर के लिए इसमें रिक्वायरमेंट किया गया है कि इस इस चीज़ की ज़रूरत है। अगला देखते हैं जो लेटर का अगला पार्ट यहाँ से स्टार्ट होने वाला है, देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है, इसे इसे हम सैल्यूटेशन कहते हैं। सैल्यूटेशन में के बाद हमारे स्टार्ट होता है, जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे हमारा एक बॉडी लेटर है। इस बॉडी लेटर के तीन पार्ट होते हैं, ओपनिंग पार्ट और मिडिल पार्ट और क्लोजिंग पार्ट। तो ओपनिंग पार्ट में देखते हैं लिखे लिखा हुआ है, ये वाला पार्ट देख रहे होंगे, this is information for you that we at the we at our school require furniture for staff room. The seating capacity is forty into sixty thirty six into twenty hall. तो इसमें ये कह रहा है कि एक जो माधव शर्मा उनकी स्कूल है जिसमें कह रहा है कि चालीस और यहाँ पे छत्तीस गुणे बाईस की हाल है, इसी के दृष्टिकोण से उनको कुछ फर्नीचर की ज़रूरत, इसी संदर्भ में वो कोटेशन यहाँ पे दिया जा रहा है। अगला इसमें देख रहे हैं लर्नर यहाँ पे कहा है क्या इन्होंने, you are requested to send the quotation for the following items. ये जो नीचे दिया गया है यहाँ पे देख रहे हैं, इसी के दृष्टिकोण से वो कोटेशन यहाँ पे मांग रहे हैं। इसी संदर्भ में जो सेलर होगा वो कोटेशन यहाँ पे उपलब्ध कराएगा। जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, चेयर डिमांड किया इन्होंने। चेयर क्या है, with the black and the handle joint. एक ऐसी कुर्सी जिसमें हैंडल होगा और उसमें क्या कहेंगे, उसका हैंडल होगा और उसके साथ ब्लैक रंग का होगा, वो भी लकड़ी का होगा। इस प्रकार की एक कुर्सी की ज़रूरत है। एक टेबल की ज़रूरत है जिसमें टेबल का जो साइज होगा बारह गुणे चार, जैसे कि देख रहे हैं बारह गुणे चार के संदर्भ में एक मेज़ की ज़रूरत होगा, उसमें बताने। तो लर्नर यहाँ पे देख रहे हैं जो तीसरा पार्ट है, अलमारी की रिक्वायरमेंट है। इस अलमारी में मांगा गया है कि अलमीरा जो होगी स्टील की होगी, मैक्सिमम जो उसकी हाइट होगी सिक्स फीट होगी और वो भी किसकी होगी, लोहे की, बोले तो आयरन की। ये इसका अलमारी का डिमांड है। नेक्स्ट वाला देखते हैं, सेफ का डिमांड, सेफ का यहाँ पे कोटेशन मांगा गया है जिसकी हाइट सिक्स फीट होगी और उसमें लगभग लगभग चार पार्टीशन होंगे। इस तरीके से करके चार पार्टीशन में एक उसको सेफ मांगा गया है। अगला है वन टेबल, एक टेबल मांगे गया है जिसकी लंबाई सिक्स फीट और चौड़ाई तीन फीट के लगभग लगभग मांगी गई है। अगले में देख रहे हैं एनी अदर सजेस्टिव आइटम, अर्थात माधव शर्मा ये कह रहे हैं कि संदीप फर्नीचर से कि अगर इससे जुड़ी हुई स्कूल से जुड़ी कुछ और भी अन्य भी अगर इंफॉर्मेशन अगर है तो उसे सजेस्ट कीजिएगा, उस पर भी विचार किया जाएगा। लर्नर्स अगले वाले थोड़ा सा हम पढ़ने का प्रयास करते हैं कि इसमें लिखा है, जैसे कि देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा है you are You are requested to to send the items and condition also. We also appreciate if you if you place the discount on item. We will finalize order between 15 to 18 March 2019। अगर यहाँ पे आपका सही तरीके से कोटेशन हमारे पास, कोटेशन का जवाब यदि हमारे पास 15 से 18 मार्च के उन्नीस, 2019 के मार्च महीने में यदि मेरे पास आ जाता है तो इस कंडीशन में हम जल्दी ही फाइनलाइज कर देंगे कि मेरा ऑर्डर किस डेट में लगना है। अगला कह रहा है hence your quotation must reach to us before 15 March 2019। और ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि 12 मार्च 2019 तक यह कोटेशन लेटर मेरे पास पहुंच जाएगा, ताकि इसके बीच में हम आपको ऑर्डर कर दें कि मेरे पास इस चीज़ की ज़रूरत होगी। अगला लर्नर्स देखते हैं, यहाँ पे लिखा है रिगार्ड्स। यहाँ पे आप अपने दृष्टिकोण से यहाँ पे योर फेथफुली भी लिख सकते हैं। उसके बाद जो व्यक्ति यहाँ पे कोटेशन लेटर लिख रहा है वो ये माधव शर्मा है। माधव शर्मा एक अपने स्कूल में क्या क्या है, परचेज मैनेजर के रूप में है, जो इस चीज़ का डिमांड किए हैं। लर्नर्स हम आगे के पॉइंट में हम ऐसे ही लेटर को देखते रहेंगे।
Thanks for watching this video. Subscribe, like and share.